एक एक फोटो और वीडियो के मिल रहे थे लाखों रुपए। इसके बाद लड़कियों एवं महिलाओं ने धड़ाधड़ फोटो और वीडियो भेजना शुरू कर दिया। इसके बाद जब सच्चाई पता चली तो होश उड़ गए। अगर आप भी किसी अनजान व्यक्ति को अपना फोटो अगर देते हैं, अपना वीडियो अगर देते हैं, अगर आप सोशल साइट पर ही हैं और अपना अगर ओरिजिनल फोटो अगर लगाते हैं और आपके फ्रेंड लिस्ट में कोई ऐसा व्यक्ति है तो आप भी सावधान हो जाइए। ये रिपोर्ट देखना आपको बेहद ही ज़्यादा जरूरी है। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. दरअसल आपको बताते चले कि बहुत सारे लोग अनजान लोगों को पैसे के लालच में आकर अपना फोटो एवं वीडियो भेज देते हैं। ये ज़्यादातर महिलाएं कर रही थी और महिलाएं लालच में फंसकर अपना फोटो और वीडियो भेजती थी, जिसके बदले में उन्हें लाखों रुपए का लालच दिया जाता था। और कहा भी गया है कि नारी और पानी जब भी गिरती है तो हमेशा नीचे की तरफ ही गिरती है। नारी और पानी हमेशा इसका जो गिराव होता है वो नीचे की तरफ ही होता है। और ये नारियों को समझना पड़ेगा कि पैसे की लालच में वो कितना हद तक गिर रही थी। हालांकि जो सारे अपराधी हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से एक सामाजिक संदेश भी देने की कोशिश की जा रही है ताकि ऐसी गलती कोई भी महिलाएं न दोहराए। आपको बताते चले कि पैसे कमाने के लालच में आजकल महिलाएं अधनंगी होकर सोशल मीडिया पर वीडियो बनाती है, अश्लील हरकतें करती है और ये सब डॉलर कमाने के लिए किया जाता है। वहीं अब इनको लेकर कुछ अपराधी का अपराधियों का गिरोह भी सक्रिय हो गया था और उन्होंने एक दूसरा प्लान बनाया और वे लोग लॉटरी लगने के नाम पर उन महिलाओं को जो ज़्यादातर इंस्टाग्राम पर, facebook पर रील्स बनाती है, उन लोगों के नंबरों पर कॉल किया जाता था और उनको कहा जाता था कि आपकी लाखों की लॉटरी लग गई है। किसी को ये कहा जाता था कि आपको फिल्म में हीरोइन का रोल दिया जाएगा वगैरह वगैरह टाइप का लालच दे करके इन लोगों को अपनी फोटो पोर्टफोलियो के लिए पोर्टफोलियो के लिए फ़ोटो भेजने के लिए कहा जाता था। और जब ये फ़ोटो भेजती थी तब इनको कहा जाता था, जो भी आपराधिक गिरोह का सदस्य होता था उनके द्वारा कहा जाता था कि ये फ़ोटो आपकी अच्छी नहीं है, आप दूसरी फ़ोटो भेजिए। जब महिलाएं दूसरी फ़ोटो भी पैसे की लालच में भेज देती थी तब इनसे कहा जाता था कि आप अश्लील फोटो भेजिए और धीरे धीरे करके न्यूड फोटो और वीडियो की मांग की जाती थी। और बहुत सारी महिलाएं पैसे की लालच में आकर के अपनी न्यूड अधनंगी और पूरी की पूरी नंगी फोटो भी भेज दिया करती थी। बाद में इनको इसी फोटो और वीडियो के नाम पर ब्लैकमेल किया जाता था और इनसे लाखों रुपए की उगाही की जाती थी। अब इस मामले में purnea पुलिस ने बहुत ही बड़ा खुलासा किया है और इस गिरोह के कुछ सदस्यों को bhagalpur से गिरफ्तार किया गया है, जिसमें कुछ विकलांग लोग भी हैं जिनको देखकर आप आश्चर्य करेंगे और आपको लगेगा कि क्या ऐसा व्यक्ति जिसका पैर नहीं है, जिसका हाथ नहीं है, क्या वो ऐसा व्यक्ति भी ऐसा कुकर्म कर सकता है। और उन महिलाओं पर भी तरस आता है जो कुछ पैसे की लालच में आकर के अपनी नंगी फोटो दूसरे को भेज दिया करती थी ताकि कुछ पैसे आ सके। यानी कि शरीर को अब पैसे कमाने का एक जरिया बनाया जा रहा है, जो कि ज़्यादातर और वैसा ही आज के चलन में भी हो गया है कि डॉलर कमाने के लिए महिला है। आपको बताते चले कि इस मामले में purnea पुलिस ने एक बहुत बड़ा खुलासा किया है और महिलाओं को साफ-साफ सावधान किया है कि आप किसी भी तरीके के पैसे के लालच में आकर के किसी को भी अपना फोटो और वीडियो ना भेजा करें। वहीं आपको बताते चले कि अगर आप whatsapp पे भी है, अगर कोई महिलाओं से ये संदेश है कि अगर आप whatsapp पे भी है तो आप whatsapp पे भी अपना फोटो डीपी में ना लगाया करें, बल्कि उसको ओनली कांटेक्ट किया करें, ताकि जो आपके फ़ोन में जिन लोगों का नंबर सेव है सिर्फ वही लोग आपकी तस्वीर देख सके, आपका स्टेटस देख सके। क्योंकि आप जो रील्स बना करके या अपना वीडियो बना करके, अपने परिवार की वीडियो बना करके अपने स्टेटस में भी जो लगाती हैं उसका भी मिसयूज किया जाता है। और ये मिसयूज कहाँ होता है वो आपको हम इस रिपोर्ट के अंत में बताने वाले हैं। फिलहाल आपको बताते चले कि purnea पुलिस ने जो सनसनीखेज खुलासा किया है और एक प्रेस विज्ञप्ति भी जारी की है जिसे पढ़ के हम सुना रहे हैं। purnea पुलिस कहती है कि पुलिस अधीक्षक महोदय purnea को लगातार शिकायत मिल रही थी कि कुछ लोग संगठित गिरोह बनाकर कई महिलाओं का अश्लील फोटो एवं वीडियो अपने मोबाइल में मंगवाकर उन महिलाओं के साथ ब्लैकमेल किया जा रहा था। घटना की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक महोदय purnea श्री आमिर जावेद के द्वारा अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी सदर श्री पुष्कर कुमार के नेतृत्व में एक पुलिस टीम का गठन किया गया। गठित पुलिस टीम के द्वारा आज दिनांक 23/5/2023 वैज्ञानिक अनुसंधान एवं साक्ष्य संकलन के आधार पर उक्त गिरोह के दो अपराध कर्मियों को bhagalpur जिले से गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार अभियुक्त के मोबाइल से पीड़ित महिला के साथ साथ अन्य कई महिलाओं के अश्लील फोटो एवं वीडियो बरामद किया गया है। गिरफ्तार अभियुक्तों के द्वारा पूछताछ के क्रम में बताया गया कि वह लोग पहले महिलाओं को झांसा देकर, पैसे का लालच देकर उनका नग्न फोटो एवं वीडियो अपने पास मंगवाते थे। तत्पश्चात उस वीडियो एवं फोटो को वायरल करने का धमकी देकर उनसे ब्लैकमेल कर अपने खाते में पैसे मंगवाते थे। यह एक तरीके का नया साइबर अपराध है। अतः आमजन से अपील है कि सजग रहे और अपना व्यक्तिगत निजी फोटो वीडियो किसी से साझा ना करे।
अक्सर लोग facebook पर भी जो लोग आईडी बनाते हैं वो अक्सर अपने परिवार की फ़ोटो शेयर करते रहते हैं। कभी रेस्टोरेंट में गए तो कभी कहीं घूमने गए तो अपने परिवार के महिलाओं की भी फ़ोटो शेयर करते रहते हैं और इसका दुरुपयोग किया जाता है। ऐसी ऐसी बहुत सारी साइटें हैं जहां पर ये फ़ोटो हजारों लाखों रुपए में बेची जाती है। और ये फ़ोटो आप अगर बहुत सारे बड़े बड़े ऐसे भी बातों का खुलासा हुआ है कि बड़े बड़े होटलों में आप जाएंगे जहां पे भी इस तरीके का काम होता है वहां पर बजाते एक एल्बम रखा जाता है और उस एल्बम में उन लड़कियों का, महिलाओं का फोटो रखा जाता है। और ये बात का तब खुलासा हुआ जब एक युवक लड़की से सेक्स करने के लिए एक होटल में पहुंचता है और होटल से लड़की की मांग करता है। और जब एल्बम उस होटल का संचालक या मैनेजर कह लीजिए जब उस व्यक्ति को दिखाता है कि हमारे पास ये ये लड़कियां हैं, आप जिसको कहेंगे हम बुलवा देंगे, जब वो लड़का उस एल्बम को देखता है तो उसमें उसकी बहन की भी फोटो उसको नज़र आती है, तब उसे समझ में आता है कि आखिर ये धंधा कहाँ तक पहुँच चुका है। और बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हो चुका है। इसीलिए Positive India आप सभी से निवेदन करता है कि कभी भी whatsapp डीपी में भी अपनी पर्सनल फ़ोटो ना लगाया करें। अगर आप facebook अगर यूज़ करते हैं, instagram अगर यूज़ करते हैं तो अपने परिवार की फ़ोटो कहीं ना डाला करें। अगर कोई भी अनजान व्यक्ति, आप कहीं पे खड़े हैं और कोई भी अनजान व्यक्ति अगर फ़ोटो अगर ले रहा है और किसी की, मान लीजिए वो दूसरे की फ़ोटो ले रहा है, लेकिन बैकग्राउंड में भी अगर आप आ जाते हैं तो उस फोटो का भी मिसयूज हो सकता है। कहीं पे भी कैमरा का फ्लैश चमकता हुआ देखे तो कृपया साइड हो जाया करें, क्योंकि उस फोटो का किसी भी प्रकार से कोई भी गलत उपयोग हो सकता है। जागरूकता के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और महिलाओं से निवेदन है कि थोड़े बहुत पैसे के लालच में आकर अपनी अधनंगी फोटो ना भेजा करें, क्योंकि एक फ़ोटो जो सोशल मीडिया पर एक बार चला जाता है, कल के डेट में अगर आपके परिवार का कोई व्यक्ति, आपके बाल बच्चा अगर कोई उस फोटो को अगर देखता है तो आपको शर्म से आत्महत्या तक करना पड़ सकता है। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.